नमस्कार और स्वागत करती हूँ अपने पूरे परिवार का उनके अपने चैनल Preity प्रेरणा पर, जहाँ पर आज मैं बात कर रही हूँ grey hair को रिवर्स करने के लिए। अगर आपके बालों में सफ़ेदी की चमकार आ चुकी है जिसके लिए आप कंफर्टेबल नहीं हैं, तो आज मैं दो विकल्प आपके साथ शेयर कर रही हूँ, एक हेयर ऑयल और एक हेयर मास्क, जिसको आप इंटरचेंजेबली अपने लिए यूज कर सकते हैं। अगर इस सीजन में डिसिप्लिन वे में रेगुलरली आपने इसको इस्तेमाल कर लिया तो अगले सीजन में आपके बालों की सफ़ेदी गायब हो जाएगी, आपके नेचुरल हेयर कलर वापस आ जाएगा, आपका पिगमेंट जो खो चुका है वो वापस आ जाएगा और इतनी खूबसूरत ग्रोथ आपको होगी कि सब आपका सीक्रेट पूछेंगे कि इतने हेल्दी बाल आपने कैसे किए। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, जो इंग्रेडिएंट्स मैं बता रही हूँ उनके बारे में पढ़िएगा, इनको इकट्ठा कर लीजिएगा। अगर घर पर हैं तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज नियर बाय ग्रोसरी में आप पूछ सकते हैं, ये आसानी से आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर तभी भी आप इनको नहीं बटोर पाते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी चीज़ों का लिंक मिल जाएगा, तो आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो जल्दी से शुरुआत करते हैं सबसे पहले हेयर मास्क को प्रिपेयर करने की, जो कि बच्चे, बड़े, बूढ़े कोई भी अपने लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी सीजन में यूज़ किया जा सकता है, किसी भी पोरोसिटी का हेयर इसको यूज़ कर सकता है। ये अपने आप में एक कंप्लीट Remedy है। अगर आपके बालों में हल्का सा भी डिस्कलरेशन है तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके बाल रफ हैं तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके बालों में कोई परेशानी है, डैंड्रफ या व्हाटएवर, तो भी आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। हफ्ते में एक से दो बार, कोई परेशानी नहीं है। इसको प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक बोल में एक बड़ा चम्मच amla powder. I need not tell you, आंवले के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपकी स्किन और आपके बालों के लिए इतने कारगर हैं, इतने कारगर हैं कि मात्र अपने आप में ये सक्षम है कि इसका सेवन करने से और सिर्फ इसका एप्लीकेशन करने से आपको कभी grey hair होंगे ही नहीं। दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि यहाँ पर आपको लेना है वो है एक बड़ा चम्मच भृंगराज पाउडर। इसके बारे में भी मुझे आपको कुछ भी बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं मल्टीपल टाइम्स आपको बता चुकी हूँ कि भृंगराज मतलब बालों का राजा, जो कि बालों से जुड़ी हर समस्या का स्वयं समाधान बन सकता है। आप सभी को लग रहा होगा कि मैं इतना बोल रही हूँ, प्लीज़ आप Ayurveda के कॉन्टेक्स्ट में अगर इनके बारे में पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा कि प्रेरणा ने तो कुछ बोला ही नहीं, ये तो इतने स्पेशल हैं हमारी बालों की हेल्थ के लिए। जी हाँ, go and read about it. तीसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है रोजमेरी पाउडर। देखिए, अगर आपके पास ड्राइड रोजमेरी लीव्स हैं, इसको आप धूप में अच्छे से सुखा लीजिए और उसके बाद ग्राइंड करके छान कर रख लीजिए। ये आपका रोजमेरी पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। इसी का एक बड़ा चम्मच आपको यहाँ पर लेना है। रोजमेरी की जो खुशबू होती है आप सभी जानते हैं कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और जब इसका एप्लीकेशन किया जाता है तो लगता है कि कपूर का एप्लीकेशन किया हुआ है, क्योंकि it's, it has a very strong smell. ना सिर्फ स्ट्रॉन्ग स्मेल, ये इतना कारगर है आपके बालों की ग्रोथ के लिए, आपके फॉलिकल्स को you know ताकत देने के लिए कि चाहे उनका पिगमेंट गायब हुआ है, चाहे उनकी स्ट्रेंथ गायब हुई है, चाहे उनका you know existence crisis है, तो भी रोजमेरी उसको हेल्प कर सकता है।
तो रोज़मेरी अगर आपके आसपास लोकली अवेलेबल है तो खाइए भी, नहीं अवेलेबल है तो इसको ड्राइड फॉर्म में लेकर आइए, अपनी डाइट में भी, अपनी you know salads में, मैक्रोनी, पोहा जो आप बना रहे हैं उसमें भी डालिए और इसका एप्लीकेशन जैसा मैं बता रही हूँ वो भी कीजिए। अगर आपके पास ड्राइड रोजमेरी लीव्स नहीं है तो आप रोजमेरी एसेंशियल ऑयल का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। इसके बाद आपको लेना है मांड का पानी। देखिए चावल लीजिए, अच्छे से एक्सेस पानी के साथ उबाल लीजिए। जब चावल पक जाए और जो एक्स्ट्रा पानी बचे उसको आप यहाँ पर लेंगे। अप्रॉक्सीमेटली आपको यहाँ पर आधा ग्लास तक राइस वाटर चाहिए, तो उतना प्रिपेयर कीजिएगा। फिर थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिए और अच्छे से मिक्स करके एक ब्लेंड बना लीजिए, एक घोल सा बना लीजिए और इसको रख दीजिए फॉर अप्रॉक्सीमेटली एक घंटा अच्छे से, ताकि जितने भी हमने पाउडर्स लिए हैं वो अपना सारा न्यूट्रिएंट जब ड्राइड फॉर्म में होते हैं तो रिलीज़ नहीं करते हैं, इसीलिए उनको थोड़ा सा गीले तरल उसमें आना होता है ताकि वो अपने न्यूट्रिएंट्स रिलीज़ कर सके। इसके बाद जब आप देखें कि अच्छे से थोड़ा सा डार्कर शेड में आ जाएगा, इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच कोकोनट ऑयल। अब मुझे पता है कि सर्दियों में इसको पिघलाना पड़ेगा और फिर यूज़ करना पड़ेगा, तो आप ऑलिव ऑयल या सेसमे ऑयल का ऑप्शन भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। सेसमे ऑयल अपने आप में कंप्लीट ऑयल है इन द विंटर सीजन, तो अगर सर्दियों में कभी कर रहे हैं तो सेसमे ऑयल का इस्तेमाल कीजिए, वरना आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कीजिए, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। अच्छे से मिक्स करके आपका मास्क बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप हफ्ते में मैक्सिमम दो बार और मिनिमम एक बार अवश्य इस्तेमाल में लाइए। मैं आपको डेज नहीं दे रही हूँ कि कब कब आपको करना चाहिए, जैसे आप कन्वीनियंट है। किसी की नाइट ड्यूटी है, कोई मॉर्निंग शिफ्ट में जा रहा है, कोई you know everybody is busy in their own way, तो जब आपको कंफर्टेबल है तब आप इसका इस्तेमाल कीजिए। हफ्ते में एक बार तो डेफिनेटली, दो बार कर सकें तो नथिंग लाइक it. दूसरा रेमेडियल एक्शन है grey hair oil, जिसके लिए आपको लोहे की कढ़ाई चाहिए। अगर नहीं है तो कोई भी पैन ले सकते हैं, बट बिलीव मी लोहा एड ऑन करता है हमारी पूरी की पूरी रेसिपी में और आपके बालों को एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ मिलती है। तो अगर है तो लेकर आइए, कहीं से अरेंज कर सकते हैं तो कीजिए, अदरवाइज जो है वही फिलहाल के लिए आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसमें आपको लेना है एक कप सेसमे ऑयल यानी कि तिल का तेल। मैं अभी तिल का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि यहाँ सर्दियाँ चल रही हैं, लेकिन अगर आपके आसपास मतलब आप गर्म गर्म इलाके में रहते हैं तो आप कोकोनट ऑयल का भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये ऑयल्स कोल्ड प्रेस्ड हैं तो नथिंग लाइक इट, क्योंकि उनके अंदर सारा न्यूट्रिशन होता है जो हमें चाहिए। हल्का सा हीट करके अभी हमें इन्फ्यूजन करना है और हमारा जो grey hair oil है वो बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आपको ऐसे जन है जो कि इन ऑयल्स के लिए कंफर्टेबल नहीं है, आप मस्टर्ड ऑयल भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ, लेकिन अगर आप ऑलरेडी मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर चुके हैं, आपकी बॉडी, आपके बाल कंफर्टेबल हैं, तो ही इसका इस्तेमाल कीजिए। It's a little bit stronger oil. Done. इसके बाद इसमें आपको लेना है ड्राइड आंवला। जी हाँ, जो आंवला आपके नियर बाय ग्रोसरी में आसानी से मिल जाता है, अदरवाइज लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ड्राइड आंवला इज नथिंग, सिर्फ आंवला का जो फ्रूट होता है जब वो फ्रेश होता है उसको कट करके डिहाइड्रेट कर दिया जाता है और उसके बाद वो बिल्कुल काला हो जाता है, ऐसा दिखता है। ये आपको इस ऑयल में इंट्रोड्यूस करना है।
आंवले का बखान Ayurveda में भी किया जा चुका है कि ये एक ऐसा हर्बल सप्लीमेंट है जो कि आपके सफ़ेद हो चुके बालों को रिवर्स कर सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना, रिवर्स कर सकता है। अगर आप प्रतिदिन आंवले का सेवन करते हैं, आंवले के जूस से अपने बालों को वॉश करते हैं, आंवले के डिकॉक्शन को, इस तरह के इन्फ्यूजन को अपने बालों में लगाते हैं, तो आपके बाल कभी इन द फर्स्ट प्लेस होंगे ही नहीं वाइट, और अगर हो भी जाते हैं तो रिवर्स हो सकते हैं। इसीलिए इस मैजिक का भरपूर इस्तेमाल आपको करना चाहिए और जितना हो सके आंवले का सेवन करना चाहिए।
इसके बाद आपको इसमें लेना है अप्रॉक्सीमेटली एक से दो तुरई। आप सभी जानते हैं ये जो तुरई होती है, तुरई का तेल भी हम प्रिपेयर कर चुके हैं, आप जाकर इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। ये आपके बालों का जो पिगमेंटेशन लूज हो चुका है, जो क्षमता रंग को प्रोड्यूस करने की ख़त्म हो चुकी है, उसको फिक्स करता है। द बेस्ट इज, इस Remedy में मैंने आपको बताया है कि आप इसको काट छील के, मतलब पहले धो के, छील के, काट के, सुखा कर रख लीजिए और फिर ऑयल में इन्फ्यूज़ कर लीजिए। लेकिन अभी हमारे पास टाइम भी नहीं है और इतना तामझाम हम कर भी नहीं पाते हैं DIY के लिए, तो आप सीरियसली इसको सिंपल छील के हल्का सा ओवन में डिहाइड्रेट कर दीजिए, क्योंकि you know तेल गरम तेल में जाती है काफ़ी छौंकेगा, मतलब ये जैसे छौंक लगाते वैसा हो जाएगा और पानी you know oil इधर उधर जाएगा। तो आप लोगों को इसे हल्का सा ओवन में घुमाना है, हल्का सा डिहाइड्रेट करना है और उसके बाद इसको ऑयल में रिलीज करना है। वेरी सिंपल। हमने बेस ऑयल लिया, इसके बाद हमने आंवला लिया जो कि आपके बालों की स्ट्रेंथ के लिए, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, और फिर हमने तुरई ली है जो कि आपके बालों के लिए बहुत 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 हेल्दी है। तुरई के बहुत सारे विकल्प मार्केट में अवेलेबल हैं, प्लीज़ कंफ्यूज मत हो जाइए। अगर आपके पास ये वाली तुरई है जिसको हम लोग पहाड़ी तुरई कहते हैं, तो नथिंग लाइक इट, क्योंकि यही Ayurveda में मेंशन्ड है। लेकिन अगर नहीं है तो जो तुरई अवेलेबल है वो आप यूज़ में लेकर आ सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। ठीक है, तो अच्छे से इसको जो जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने लिए हैं उसको अच्छे से डार्क ब्राउन होने दीजिए। वैसे तो तुरई फ्रेश है, सिर्फ वही डार्क ब्राउन होगी, बाकी आंवला हमने डिहाइड्रेटेड लिया है। अगर फ्रेश लेंगे that is also okay, absolutely no problem. अच्छे से इसको टॉस कीजिए फॉर फाइव टू टेन मिनट्स और उसके बाद फ्लेम को ऑफ करके आप इसको छान कर रख लेंगे। फ्लेम बिल्कुल भी मीडियम तक भी नहीं आएगी, बिल्कुल लो फ्लेम पर काम होगा। इसके बाद आप इसको एक प्रेफरेबली ग्लास जार में स्टोर कर लेंगे एंड आपका ऑयल बनकर रेडी हो चुका है।
Now for the application, ये ऑयल आपको मिनिमम दो बार तो इस्तेमाल करना ही चाहिए, तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। अगर आपको लगता है कि अरे भाई दो बार मास्क दो बार ऑयल कैसे यूज़ किया जाएगा, तो आप ओवरनाइट के लिए ऑयलिंग कर सकते हैं, नेक्स्ट डे मास्क का एप्लीकेशन करके रख सकते हैं और उसके बाद हेड वॉश कर सकते हैं। This is absolutely okay. आप ऑयल बालों में मास्क का एप्लीकेशन कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और आप देखेंगे कि अगर आप रिलीजियसली ये चीज़ करते हैं इस पूरे सीज़न में दो से तीन महीने, तो नेक्स्ट सीज़न तक आपके बाल अपने आप को you know revive कर चुके होंगे, आपको एक बेटर ऑफ ग्रोथ मिल चुकी होगी और एक बहुत अच्छी शाइन, बहुत अच्छी हेल्थ आपके बालों में एग्जिबिट होगी। वो सभी लोग जो कि ये सब कुछ रेगुलर बेसिस पे नहीं कर पाते हैं, अगर आप वंस इन अ वाइल भी इस Remedy को अपने लिए करते हैं तो आपके बालों में जो धीरे धीरे you know उसकी स्ट्रेंथ कम होती है, हेयर फॉल होना शुरू हो जाता है, बालों का रंग बदलने लग जाता है, हेल्दी नहीं दिखते हैं, उन सभी समस्याओं को आप बीट कर पाएंगे अगर आप इस चीज़ को रेगुलरली करते हैं तो। मेरे परिवार को अच्छे से समझ में आ चुका है कि ऑयल और मास्क प्रिपेयर कैसे करने हैं और उनके दिमाग में कैलकुलेशन शुरू हो चुकी है कि कैसे हम इसको इस्तेमाल में लेकर आ सकते हैं। मास्क को आप बना के रख सकते हैं for approximately four to five days, इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आप दो एप्लीकेशन एक साथ भी प्रिपेयर कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। ऑयल जैसे ही आप प्रिपेयर करें, क्योंकि हमने इसमें एक वाटर बेस्ड कंटेंट तुरई भी यूज़ करी है, तो इसके ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आप गर्म इलाके में रहते हैं तो। इसीलिए थोड़ा सा बैच बनाइए, पूरा इस्तेमाल कीजिए और फिर नया बैच बनाइए। इस तरह से आप कीजिए तो फ्रेशनेस, गुडनेस जो आपको मिलती है वो बहुत फ्रेश फ्रेश आपके you know application करते हैं तो बेटर ऑफ रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Till then take really good care of yourself और हमेशा याद रखिए, you are very special. Take care.